तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपके पास भी कोई टिप्स है तो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मैं अपने चैनल में आपकी टिप्स को ज़रूर शेयर करूँगी विद आपके नाम के सहित। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों five useful kitchen tips and tricks जो आपके किचन में आपके कामों को लेके आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। और होता है ना कि किचन के काम अगर जल्दी से ना हो तो हमें बहुत ज़्यादा हेडेक होने लगता है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की ये टिप्स। तो मेरी पहली टिप यह है दोस्तों, मोस्टली हमारे घर में आयरन के बर्तन होते हैं, आयरन की कढ़ाई होती है, तो वो कुछ अंदर से जल जल के ना वो कुछ इस तरीके के हो जाए। तो आप देख सकते हैं इस कढ़ाई में कितना ज़्यादा जंक है और पूरी अंदर से ब्लैक हो रही है। तो मैं आज आपको अंदर से ही इसको क्लीन करके बताऊंगी आप बिना मेहनत के इसे कैसे क्लीन कर सकते हो। तो आपको लेना है यहाँ पे टॉयलेट क्लीनर। तो यहाँ पे मेरे पे टॉयलेट क्लीनर है, बट आप सोचेंगे मैं इसे टॉयलेट से उठा के लाई, ऐसा नहीं है। मैंने ये क्लीनर अलग ही रखा रहता है जो मैंने किचन में यूज़ करने के लिए रखा रहता है। बस आपको ये टॉयलेट क्लीनर इसके ऊपर डालना है। एक चीज़ का दोस्तों मैं ध्यान रख लूँ कि आप इसे सिर्फ आयरन के बर्तनों पे ही यूज़ कीजिए, लोहे के बर्तन में ही यूज़ कीजिए, एलुमिनियम स्टील में बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिए। तो इस तरीके से आप इसे डाल दीजिए टॉयलेट क्लीनर को पूरे आयरन के बर्तन में, जो आपकी आयरन की कढ़ाई अगर काली है इस तरीके से, तो आप देखेंगे ये मिनटों में साफ़ होगी बिना मेहनत के। बस आपको क्या करना है, इसको पहले अच्छे से अप्लाई कर लीजिए, थोड़ा सावधानी पूर्वक अप्लाई कीजिए कि ये पूरे आपकी आयरन की कढ़ाई में लग जाए इस तरीके से। तो देखिए मैंने अप्लाई कर लिया है। अब अप्लाई करने के बाद आप कम से कम इसको पंद्रह मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए, किनारे में कहीं पे रख लीजिए। तो आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स आप देखेंगे ये सारी गंदगी इसने छोड़ दी है और जितनी भी गंदगी थी वो सारी इसके अंदर निकल के इस जो इसका लिक्विड था उसमें आ चुकी है, और बिना मेहनत के ही, मतलब आपको कोई रगड़ना नहीं पड़ा, कोई कुछ नहीं करना पड़ा। आपकी जो आयरन की कढ़ाई है वो कितनी अच्छे से क्लीन हो चुकी है, एकदम वाइट कलर के। बस ये ध्यान रखिएगा कि जो ये टॉयलेट क्लीनर है इसे अपने टॉयलेट का यूज़ ना करके हमेशा नया क्लीनर यूज़ कीजिए, तो अच्छा रहेगा आपकी हेल्थ के लिए भी और आपके लिए भी। तो देखिए इसे आप हल्का सा आप स्क्रब कर लीजिए, जो बचा हुआ पोर्शन है वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। उसके बाद आप नॉर्मल पानी से इसे क्लीन कर लीजिए, अपने डिश जेल, डिश बार जो भी आप यूज़ करती हैं उसे यूज़ करके देख सकते हैं आप ये कितने अच्छे से क्लीन हो चुका है। यहाँ पे मैंने ग्लव्स पहना है, ग्लव्स पहनना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसके छींटे आपकी स्किन को बर्न कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कढ़ाई बिना मेहनत के कितने अच्छे से साफ़ और सुथरी हो चुकी है। तो मेरी नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि कई बार क्या होता है, हम बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में टमाटो को लेके आ जाते हैं और उनको थोड़ा प्रिजर्व करना मुश्किल हो जाता है, वो सड़ जाते हैं।
तो इसको प्रिजर्व करने का एक सिंपल सा हैक यह है दोस्तों, आपको क्या करना है, सेलो टेप लेना है। इस तरीके से आप सेलो टेप लीजिए और जो इसका पॉइंट होता है, स्टार्टिंग पॉइंट, वहाँ पे आप इसे लॉक कर लीजिए सेलो टेप से इस तरीके से। आप देख सकते हैं, इससे क्या होगा कि जो आपके टमाटर हैं वो बिल्कुल भी नहीं सड़ेंगे और लंबे समय तक ये चलेंगे। तो इस तरीके से मैं जब बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो मैं सेलो टेप की हेल्प से जो इसकी नोक होती है, I don't know इसको क्या बोलते हैं, वहाँ पे हमें सील पैक करना है और कहीं पे भी नहीं, बस वो जो नोक है वहीं पे से जहाँ पे से इसका वो ग्रीन पार्ट्स निकलता है वहीं से हम इसे लॉक कर लेंगे। तो जो आपके टमाटर हैं वो दोस्तों वो लंबे समय तक चलेंगे। तो ये हैक्स बहुत यूज़फुल है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो जो नया हैक्स है दोस्तों वो ये है कि आपको कैसे पता चला कि जो आपका सॉल्ट है वो परफेक्ट है आपके लिए, मतलब उसमें कोई केमिकल नहीं है, कोई इसमें आ, मतलब कुछ भी मिला हुआ नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल किसी भी कांच के ग्लास में एक कप नॉर्मल पानी डाल दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी सॉल्ट आप यूज़ करते हैं वो आप एक चम्मच उसमें डाल दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद दोस्तों अगर आपके जो पानी का कलर है वो चेंज होता है तो मतलब समझ लिए आपके जो नमक में है मिलावट है। तो ये काफ़ी अच्छा और यूज़फुल है कि अगर आपका जो पानी का कलर है वो चेंज नहीं होता है तो समझिए इसमें कोई भी मिलावट नहीं है। तो इस तरीके से आप अपनी मिलावटी चीज़ों को अपने किचन से बाहर फेंक सकते हैं। तो मेरी नेक्स्ट टिप यह है दोस्तों कि कई बार क्या होता है कि जो लहसुन होते हैं उसको छिलना थोड़ा टिपिकल हो जाता है। तो आपको क्या करना है, सिंपल सा कटोरी लेनी है और कटोरी से आपको इस तरीके से प्रेस करना है। या कोई भी हैवी चीज़ हो तो आपको उस तरीके से इस तरीके से उसे प्रेस कर लीजिए चॉपिंग बोर्ड पे। तो जब आप इसे इस तरीके से चॉपिंग बोर्ड पे प्रेस करेंगे तो इसमें प्रेशर पड़ेगा और इसको छीलना बहुत ज़्यादा आसान आएगा। तो एक उछल के इधर भी गिर गया, तो इसे छिलना आप देखिए कितना इजी हो जाएगा। आप इसे हल्का सा लीजिए और आधे तो छिलके इसके वैसे ही निकल जाते हैं जब हम इसको क्रश करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल निकलने लगे हैं इसके छिलके। तो ये हैक काफ़ी यूज़फुल है अपनी जो लहसुन है उनको छीलने के लिए। तो ट्राई ज़रूर करिए इस हैक्स को। तो मेरी नेक्स्ट टिप यह है दोस्तों कि कई बार क्या होता है कि जो हमारे ग्लास कंटेनर्स होते हैं या ग्लास के कप होते हैं उसमें पानी के दाग रह जाते हैं या हार्ड वाटर स्टेन्स के दाग रह जाते हैं, उनमें कोई शाइन नहीं होती। तो सबसे पहले इसको चमकाने के लिए आपको क्या करना है, नॉर्मल जैसे आप इन्हें धुलती हैं वैसे आप धुल लीजिए, इन्हें सोप से धुल लीजिए। और इसकी एक सबसे अच्छी टिप यह है दोस्तों कि जब भी आप कांच के ग्लास या कटोरी या कुछ भी आप अपने घर में बर्तन धुलती हैं उसको एकदम ड्राई कर लीजिए। वॉश करने के बाद आप उसे तुरंत ड्राई कर लीजिए। आप ऐसे इसको छोड़ के रखेंगी और फिर आप सोचेंगी मैं इसको ड्राई अपने आप हो जाएगा, तो वो जो दाग हैं वो आपके बर्तनों में रह जाते हैं। और उसके बाद क्या करना है, वॉश करने के बाद किसी भी एक बाउल में आप थोड़ा सा विनेगर ले लीजिए इस तरीके से, और विनेगर लेने के बाद आप इसमें थोड़ा पानी डाल दीजिए।
तो देखिए मैंने एक गिलास पानी इसमें डाल दिया है। उसके बाद जितने भी आपके कांच के कंटेनर या बर्तन हैं, इनको आपको इस तरीके से इसमें डिप कर लेना है। डिप करने के बाद अच्छे से डिप कर लीजिए इस तरीके से। तो दोनों बर्तनों को मैं इसमें डिप कर लूँगी। डिप करने से क्या होगा, जो भी इसमें हार्ड वाटर स्टेन्स हैं वो सारे निकल जाएंगे विनेगर की हेल्प से। और विनेगर चीज़ों को शाइन करने के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। आपने देखा होगा कांच वगैरह को क्लीन करने के लिए हम विनेगर यूज़ करते हैं, तो देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी शाइन हो चुकी है। तो इसी तरीके से मैं जो दूसरा वाला कप है वो भी मैं इसमें डिप कर लूँगी। और डिप करने के बाद जब आप इसे डिप कर लें, उसके बाद आप किसी भी टिश्यू से, कपड़े से नहीं, मोस्टली जो टिश्यू होते हैं वो ज़्यादा बेटर होते हैं कांच के कंटेनर में शाइन वगैरह लाने के लिए, क्योंकि जो कपड़ा है उसके रेसे फिर आपके बर्तन में छूट जाते हैं। तो टिश्यू आप ले सकते हैं, टिश्यू से आप क्लीन करेंगे तो आप देखेंगे जो आपके कांच के बर्तन हैं उसमें कितनी अच्छी शाइन और कितनी अच्छी चमक आ चुकी है। तो I hope दोस्तों आज की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको मेरी पसंद आएगी। तो पसंद आएगी तो क्या करना है, एक लाइक करना है। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि इनमें से आपको कौन से वाले टिप्स सबसे ज़्यादा पसंद आई। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय, टेक केयर। और अपनी जो रेमेडी है, अपनी जो टिप्स है वो मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।